अवैध तरीके से जमीन की खरीद बिक्री का मामला अक्सर सामने आता रहता है। लेकिन अब एक ऐसा मामला सामने आ रहा है जिसमें रांची में चर्च की जमीन पर ही अवैध तरीके से अपार्टमेंट बना दिए गए हैं। रांची के बीचों बीच लोअर बाजार थाना से बमुश्किल एक किलोमीटर की दूरी पर सीएनआई हाइट्स अपार्टमेंट का निर्माण किया जा रहा है, जो कि चर्च की जमीन थी। करोड़ों की इस जमीन की अवैध तरीके से खरीद बिक्री की गई। इंडियन चर्च ट्रस्टीज के चेयरमैन बिशप जॉन अवस्थी ने जमीन की अवैध खरीद बिक्री मामले पर यूपी के प्रयागराज में भी केस दर्ज कराया है। यूपी पुलिस फिलहाल पूरे मामले की जांच कर रही है। लेकिन रांची में इस तरह की अवैध तरीके से खरीदी गई जमीन पर अपार्टमेंट का निर्माण कराया जाना कई सवाल खड़े करता है। बता दें कि हजारीबाग, रामगढ़ की कई जमीनें बिल्डरों को बेची गई हैं। सीएनआई हाइट्स अपार्टमेंट के तीन में से दो ब्लॉक अभी निर्माणाधीन हैं, जबकि एक ब्लॉक में लोगों ने रहना भी शुरू कर दिया है। करोड़ों की लागत से बन रहे इस अपार्टमेंट में तीन ब्लॉक हैं। इनमें से सामने का ब्लॉक पूरी तरह से तैयार हो गया है। कुछ लोग तो यहाँ रहने भी लगे हैं। इस फ्लैट को बुक कराने वाले सभी लोग ऊंचे घराने से हैं। हो भी क्यों ना, करोड़ों में जब जमीन बिकी है तो खरीदने वाले भी रईस ही होंगे। जमीन खरीद बिक्री का ये मामला कहीं ना कहीं कई तरह के सवाल खड़े कर रहा है। आखिर मिशनरी ने पैसे कमाने के उद्देश्य से क्यों करोड़ों की जमीन अवैध तरीके से बेच दी?